Hello everyone, welcome back to Foodies World. आज की रेसिपी बहुत ही इंटरेस्टिंग है। आज मैं बनाने जा रहा हूँ malai kofta in white gravy. So पहले कोफ्ते की तैयारी कर लेते हैं। kofta बनाने के लिए हमें चाहिए होगा paneer, जिसको हम थिनली ग्रेट कर लेंगे। और जब paneer हमारा अच्छे से ग्रेट हो जाए तो हम उसको एक बड़ी थाली या प्लेट में कहीं भी किसी बड़े सरफेस पे रख के उसको हमने अपने हाथों की तली से अच्छे से क्रीम कर लेना है। मतलब उसकी क्रीम करना किसको कहते हैं, जैसे हंग कर्ड होती है ना, हंग कर्ड लाइक कंसिस्टेंसी चाहिए हमें उसकी। तो इसको हाथों की तली से अच्छे से क्रीम कर ले, मसल लें अच्छे से। और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हाँ, तो आप जैसे कि ये देख सकते हैं कि इसकी कंसिस्टेंसी बहुत ही पतली और बहुत ही बढ़िया हो गई है। अब हम इसमें डालेंगे इलायची पाउडर, ब्लैक पेपर पाउडर, काजू पेस्ट भी डाल सकते हैं। मेरे पास पड़ा था तो मैंने थोड़ा सा डाल दिया। अगर आपने काजू पेस्ट नहीं यूज़ करना तो आप इस स्टेप को कम्प्लीटली स्किप कर सकते हैं, कोई बात नहीं। और इसमें हम डालेंगे बाइंडिंग के लिए कॉर्नफ्लोर। कॉर्नफ्लोर और सारे बाकी इंग्रेडिएंट्स डाल के हम इसको अच्छे से मसल लेंगे या मतलब अच्छे से मिक्स कर लेंगे कि ये आपस में अच्छी तरह से बाइंड हो जाए। अगर कॉर्नफ्लोर और की ज़रूरत पड़े तो हम और भी कॉर्नफ्लोर डाल सकते हैं। और जब अच्छे से ये सारा मिक्स हो जाए और हमें लगे कि अभी कोफ्ते बन सकते हैं तो हम एक प्लेट पे थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर डस्ट कर लेंगे कि हमारे कोफ्ते चिपके ना। और हम इनको राउंड शेप दे के और इस प्लेट पे रखेंगे। और अगर आपने मेरे व्लॉग्स नहीं देखे हैं तो आप प्लीज़ जाके मेरे व्लॉग्स देख लीजिए, मैं उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। आप जैसे कि देख सकते हैं कि छोटे छोटे बॉल्स बनाए हैं मैंने, तो आप भी ऐसे ही छोटे छोटे बॉल्स बना लें इसके। आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर लें, वहाँ मैं रेसिपीज़ की अपडेट आपको टाइम टू टाइम देता रहता हूँ। ये देखिए हमारे अच्छे अच्छे कोफ्ते बन गए हैं, paneer के कोफ्ते। और हम अब चलते हैं इनको तलने के प्रोसेस में। हम इनको डीप फ्राई करेंगे। डीप फ्राई थोड़ा सा ध्यान से करें क्योंकि ये नीचे सरफेस पे चिपक भी सकते हैं, तो इसको कंटिन्यूसली हिलाते रहें। इनको हमें गोल्डन ब्राउन होने तक पकाना है अच्छे से, जब तक इनका बाहर का सरफेस गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाता।
जैसे कि देख सकते हैं हमारे kofte भी तैयार हो गए हैं। आपको भी ऐसे ही गोल्डन ब्राउन कलर कर लेना है। और इसके बाद हम चलते हैं ग्रेवी बनाने के प्रोसेस में। ग्रेवी बनाने के लिए हम एक पैन, कढ़ाई जिसमें भी हम प्याज ले लेंगे, तीन से चार बड़े प्याज, उसमें हम डाल देंगे सौ ग्राम मगज और सौ ग्राम काजू। इसको अच्छे से मिक्स करके फिर हम इसको हाई हीट पे पानी डाल के दस से पंद्रह मिनट के लिए बॉईल करेंगे। हम इसे तब तक बॉईल करेंगे जब तक प्याज का कच्चापन नहीं चला जाता और प्याज का कलर ट्रांसलूसेंट या ट्रांसपेरेंट टाइप नहीं हो जाता। हम तब तक इसे बॉईल करते रहेंगे। बीच बीच में अगर आप चाहें तो इसे ढक भी सकते हैं स्टीम पैदा करने के लिए, इससे ये प्रोसेस जल्दी हो जाएगा। और जब प्याज़ों का कलर ट्रांसलूसेंट हो जाए तो हम इसको स्ट्रेनर में डाल के पानी को डिस्कार्ड कर देंगे और इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। ठंडा होने के बाद हमें इसको बहुत ही फाइनली ग्राइंडर में पीस लेना है। याद रहे कि इसे ठंडा करके पीसे, नहीं तो आपका हाथ भी जल जल सकता है। आप देख सकते हैं कि कितनी बढ़िया ग्रेवी की कंसिस्टेंसी आई है white gravy की। अब पैन में बटर डाल के और इसमें हम होल स्पाइसेस और गरम मसाले डालेंगे। पहले हम इसमें थोड़ा सा जीरा डाल लेंगे। जीरा और बाकी खड़े मसाले जैसे कि बड़ी इलायची, दालचीनी, जावित्री, लौंग, इसको अच्छी तरह से भून के हम इसमें फिर ग्रेवी डाल देंगे। अब हम इसमें ग्रेवी डालेंगे जब ये अच्छी तरह से एक जीरा वगैरह भून जाए। ग्रेवी डाल के हम इसे एक आध मिनट के लिए पकाएंगे और हम फिर इसमें दूध डाल देंगे। प्लीज़ इसमें पानी का यूज़ ना करें। अगर हम पानी का यूज़ करेंगे तो इसका रंग अच्छा नहीं आएगा। और इसमें हम हरी इलायची मैं डालनी भूल गया था, बाद में डाली, तो आप पहले भी डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। पानी का उपयोग बिल्कुल भी ना करें, सिर्फ दूध का उपयोग करें क्योंकि दूध से इसका कलर बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। इसको हम दस से पंद्रह मिनट के लिए पकाएंगे जब तक सारे गरम मसालों का फ्लेवर ग्रेवी में नहीं इन्फ्यूज़ हो जाता। और हम फिर इसमें ब्लैक पेपर पाउडर और नमक वगैरह डाल के इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे।
ये मैंने नमक डाल दिया और अब मैं इसको अच्छे से ग्रेवी के साथ मिक्स करूंगा। जब ग्रेवी अच्छी तरह से पक जाएगी तो हम इसे स्ट्रेन कर लेंगे। स्ट्रेन हम इसे इसीलिए करेंगे क्योंकि हमें अपनी ग्रेवी में होल स्पाइसेस नहीं चाहिए। जैसे कि आप देख सकते हैं कि मैंने ग्रेवी का अच्छे से कचुम्बर निकाल दिया है। आप ये ध्यान रखें कि ज़्यादा रेजिड्यू नहीं बचना चाहिए। हम ग्रेवी को अच्छे से स्ट्रेन कर लेंगे और स्ट्रेन करने के बाद इसको फिर कढ़ाई में वापस डाल के एक से दो मिनट के लिए पकाएंगे और फिर हम इसमें कोफ्ते डाल देंगे। ये मैंने विस्कर का यूज़ किया है कि ग्रेवी में लम्ब्स ना पड़े। अब मैं इसमें क्रश्ड कसूरी मेथी जो मैंने टोस्ट की हुई थी वो डालूंगा फ्लेवर के लिए और इसको अच्छी तरह से ग्रेवी में मिक्स कर दूंगा। आप विस्कर का इस्तेमाल ही करें क्योंकि इससे ग्रेवी में लम्ब्स नहीं पड़ेंगे। जब आपको लगे कि लम्ब्स ख़त्म हो गए हैं तो हम इसमें स्पैचुला का यूज़ कर सकते हैं। जब कसूरी मेथी अच्छे से घुल जाए ग्रेवी में तो हम इसमें कोफ्ते डाल देंगे और कोफ्ते को दो से तीन मिनट के लिए ग्रेवी में पकाएंगे। अच्छी तरह से कोफ्ते मिक्स कर लें और दो से तीन मिनट पका कर इसे गर्मा गर्म सर्व करें। और अगर आपको ये मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ नीचे दिया गया लाइक का बटन दबाएं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Stay tuned for more recipes. Bye bye for now. See you in the next video.